हेलो स्टूडेंट्स, आज था आपका फिजिक्स का पेपर bhautik vigyan का। तो जिनका कोड तीन सौ छियालीस जी सी है उनके लिए सॉल्यूशन मैं बता रहा हूँ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। जी हाँ, आपके जो बहुविकल्पी प्रश्न है उनके सॉल्यूशन मैं आपको इसमें दिखाने वाला हूँ। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन आपका यह था, दो बिंदु आवेश केवल परावैद्युतांक वाले माध्यम में रखे हैं, उनके मध्य लगने वाला स्थिर वैद्युत बल एफ है। यदि माध्यम का परावैद्युतांक बदलकर के टू हो जाए तब इनके मध्य स्थिर वैद्युतिक बल होगा। तो इसमें आपके पास चार ऑप्शन है, इसके सॉल्यूशन की तरफ हम चलते हैं। तो इसका राइट आंसर है पहला के टू बटे के वन एफ, ठीक है। इसका पहले का पहला आपका राइट आंसर है। सॉल्यूशन मैं आपको शो कर देता हूँ, यहाँ पर आप इसका सॉल्यूशन देख सकते हैं। F is equal to K one Q one Q two upon D two, ठीक है। इस तरह से इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका ये F one is equal to K two बटे के वन एफ वन आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से इसका पहला आंसर आपका ये पहले का पहला करेक्ट है। दूसरा क्वेश्चन, यदि किसी उत्तल लेंस की लाल एवं बैंगनी प्रकाश के लिए फोकस दूरियां एफ आर एवं एफ वी हो तब, इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा? सेकंड वाला राइट आंसर इसका एफ वी स्मॉल है किससे? एफ आर से। यहाँ पर आपका सॉल्यूशन देख सकते हैं, एफ आर जो है वो ग्रेटर देन होगी एफ वी से, तो एफ वी जो है स्मॉल स्मॉलर देन होगी, ठीक है। एफ वी स्मॉल होगी किससे? एफ आर से। सी वाले का राइट आंसर आपका शून्य है, सी वाले का आंसर आपका शून्य है। घ का, घ का आंसर है आपका six point two electron volt, घ वाले का आंसर है six point two electron volt, ठीक है। Six point two electron volt यहाँ पर हमारा आंसर आ चुका है। आप सॉल्यूशन यहाँ पर इसका देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल लंबाई के तार में आई एम्पेयर की धारा प्रवाहित हो रही है, तार पर चुंबकीय क्षेत्र के कारण लगे बल का मान होगा। तो इसका राइट आंसर है I B L upon two, ये एड़ा वाला है I B L upon two, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं एफ जो है वो I B L sine alpha होता है और एफ यहाँ पर साइन थीटा, एफ बराबर I B L sine theta का मान तीस है और साइन तीस का मान एक बटे दो होता है, तो एफ बराबर जो है वो आई बी एल बटे दो आ गया। एफ वाला क्वेश्चन, इसमें आपका सिक्स वोल्ट, ठीक है, तो ये चेंज नहीं होगा, जो क्वेश्चन में दिया गया है छः वोल्ट, उसको हम समांतर में जोड़ेंगे तो छः ही आंसर आएगा आपका, ठीक है। तो छः का आपका फोर्थ वाला राइट है सिक्स वोल्ट। तो इस तरह से आपका सॉल्यूशन था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।